स्वागत है आपका हमारे YouTube channel doctor Ayurveda plus में। तो इस कामना के साथ हम आगे बढ़ते हैं कि आप सदा स्वस्थ रहें, मस्त रहें और कुपोषित कभी ना रहें। आज हम बात करेंगे underweight के बारे में, यानी दुबलेपन के बारे में। इसे आयुर्वेद ने कार्श्य रोग का नाम दिया है। जैसे मोटापा एक बहुत बड़ी बीमारी है, वैसे ही कार्श्यता यानी पतलापन भी आयुर्वेद में एक बीमारी है। अब अगर आप पतले हैं तो कैसे पता चलेगा कि आप इस कार्श्य रोग के शिकार हैं या नहीं? तो अगर आपका जो बीएमआई है वो 18.5 से कम होगा तो आप underweight हैं। तो ये कार्श्यता होती क्यों है? पहली बात तो है कि सम्यक रूप से संतुलित भोजन का ना मिलना कार्श्यता का मुख्य कारण है। इसके अलावा भोजन के पाक के फलस्वरूप यदि रस धातु की सम्यक रूप से उत्पत्ति नहीं हो पाती है तो उसके जो आगे की धातुएं हैं रक्त, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र नहीं बन पाती है और कार्श्यता यानी underweight की आपको बीमारी हो जाती है। हमारे आयुर्वेद के कई महान ग्रंथों में कार्श्यता रोग के निवारण और उनके कारणों का वर्णन है। चरक संहिता के सूत्र स्थान के अध्याय 21 और सुश्रुत संहिता के सूत्र स्थान के अध्याय 15 में इस कार्श्य रोग का वर्णन है। तो आइए सबसे पहले इसके कारणों को अच्छे से देख लेते हैं। सबसे पहला कॉज है स्ट्रेस। स्ट्रेस से भी बहुत तेज़ी से वेट घटता है। हेरिडिटी भी एक बड़ा कारण हो सकता है। इसके अलावा वमन, विरेचन जैसे संशोधन कर्म भी रिस्पॉन्सिबल है। हाइपरथायराइडिज्म से भी वेट लॉस होता है। अब जिसको निरंतर बुखार रहता है, जिसे बार बार ज्वर आ रहा हो, तो इसके वजह से भी हमारा वेट लगातार घटता रहता है। अब जिसको डाइजेशन रिलेटेड प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा डायरिया हो रहा है, तो मल के बहुत ज़्यादा निष्कासन से भी वेट जो है वो लॉस होता है। पर्याप्त नींद ना लेने से भी वजन का जो क्षय होता है और कार्श्य रोग हो जाता है। अब कार्श्य रोग के वजह से होने वाले अन्य रोगों को देखते हैं तो इसकी वजह से अनीमिया होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि कार्श्य जो रोग है हमारा underweight का, उसमें मेल नरिशमेंट होता है, तो अनीमिया हो सकता है, ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है। इस केस में ऑस्टियोपोरोसिस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और हमारी जो स्किन होती है वो भी बहुत ड्राई हो जाती है। जो underweight वाले लोग होते हैं मेनली उनमें देखा जाता है कि स्किन जो है ड्राई होती है और उनमें हेयर लॉस भी काफ़ी आम होता है। जो underweight वाले लोग हैं, जो बहुत ज़्यादा मेल नरिश्ड हैं, उसमें बालों की बहुत सारी समस्याएं हो जाती हैं और उन्हें दांत से रिलेटेड भी प्रॉब्लम होते हैं।
और महिलाओं में जो underweight होती हैं उनमें मेंसेस के रिलेटेड भी प्रॉब्लम होती है। अब हम क्या करें? तो सबसे पहला चीज़ है कि डाइजेशन को फिक्स करना। इसके लिए जिंजर टी सबसे बढ़िया है। आपको सुबह और शाम में जिंजर टी लेना चाहिए। और underweight वालों को पानी भी खूब अच्छे से पीना चाहिए ताकि जो उनका डाइजेशन है वो अच्छा हो सके और इफ़ेक्टिवली किसी भी चीज़ को वो डाइजेस्ट कर सके और अब्जॉर्ब कर सके बॉडी में। अब आइए देख लेते हैं कौन कौन सी एक्सरसाइजेज हमें करनी है ताकि हमारा वेट गेन हो सके। सूर्य नमस्कार आपको करना है, इससे वेट गेन भी बहुत अच्छा होता है और लॉस भी। जिसका underweight है उसका वेट गेन होगा उससे। आपको प्राणायाम करना है ताकि आपके बॉडी का जो डाइजेशन है, मेटाबॉलिज्म है, सुधर सके। इसके अलावा आपको पर्याप्त नींद भी लेनी है। तो आइए देख लेते हैं कौन कौन सी डाइट है जो हमें हमारे underweight की समस्या को दूर करने में मदद करेगी और जो कार्श्यता का रोग है उसको जड़ से मिटाएगी। तो हमें लेना है भारी जो खाने वाले सामान है, जैसे दूध है, इसमें पृथ्वी और जल महाभूत की अधिकता होती है, तो ऐसे पदार्थ आपको लेने हैं। आपको दही लेना है, दही भी बहुत अच्छा होता है underweight वालों के लिए। आपको घी खाना है। अब आपको ड्राई फ्रूट्स की भी बहुत आवश्यकता पड़ेगी अपने वेट को बढ़ाने में। तो सबसे अच्छा जो है वो है डेट। डेट खाओ और वेट बढ़ाओ, तो डेट से भी बहुत तेज़ी से वेट बढ़ता है। इसके अलावा आप बेल का मुरब्बा खाइए, ये भी काफ़ी हेल्दी है और वेट गेन में बहुत सहायक है। इसके अलावा आप शहद खा सकते हैं, अंजीर खा सकते हैं और अनार का जूस बहुत ही उत्तम होता है हमारे वेट को बढ़ाने के लिए। आप मुनक्का खा सकते हैं। और सर्दियों के सीज़न में गाजर और बीट रूट का जूस भी बहुत ही हेल्दी होता है, ये भी वेट गेन करने में काफ़ी इफ़ेक्टिव है। अब जो सबसे पॉपुलर और सबसे इफ़ेक्टिव है वो है हमारा केला और दूध। तो आपको सुबह, दोपहर और शाम चार चार केला दूध के साथ खाना है अगर आप तेज़ी से वेट गेन करना चाहते हैं तो। आप बनाना शेक भी बना के पी सकते हैं, वो भी इक्वली इफ़ेक्टिव है। इसके अलावा आम, आम भी बहुत अच्छा होता है वेट गेन करने के लिए। शुगर केन, ये भी बहुत ही अच्छा है वेट गेन के लिए। इसके अलावा आप उड़द की दाल का सेवन करें, ये भी पृथ्वी और जल महाभूत की अधिकता वाला है। और आप ड्राई फ्रूट्स खाएं जैसे कि बादाम, काजू, पिस्ता आदि। आप आंवले का मुरब्बा भी खा सकते हैं, ये भी बहुत इफ़ेक्टिव है। और पीनट बटर जो कि आजकल बहुत पॉपुलर है और अगर आप इसे घर पे बनाते हैं तो बहुत ही हेल्दी है और वेट गेन के लिए बहुत ही अच्छा है। इसके अलावा अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप अंडा खा सकते हैं, मटन खा सकते हैं, चिकन खा सकते हैं, फ़िश खा सकते हैं। सब वेट गेन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अब संतर्पण वाला खाना खाने के अलावा आपको आठ से नौ घंटे की नींद लेना अत्यंत आवश्यक है।
भरपूर नींद लेने से ही आपका जो वेट है वो बढ़ पाएगा। आपको चिंता बिल्कुल भी नहीं करना है और आपको प्रसन्न रहना है। इससे ही आपका जो बॉडी वेट है वो बढ़ पाएगा। और आयुर्वेदिक जो अभ्यंग होता है, आपको अभ्यंग ज़रूर कराना चाहिए। ये काफ़ी अच्छा शरीर का नरिशमेंट करता है और बॉडी वेट को भी बढ़ाने में सहायक होता है। और फिज़िकल एक्सरसाइजेस की बात करें तो आपको बहुत ही ज़्यादा शारीरिक कार्य नहीं करना है, एक लिमिट में ही करना है, अन्यथा ये लाभ के बजाय आपको हानि कर सकता है। अब अगर आपको कोई बीमारी है तो पहले आप बीमारी को ठीक करवाएं, तभी आपका बॉडी वेट बढ़ेगा, क्योंकि कभी-कभी किसी-किसी बीमारी की वजह से भी हमारा जो बॉडी वेट है वो काफ़ी तेज़ी से कम होता है और बढ़ नहीं पाता। और आपको गुस्सा भी नहीं करना है क्योंकि गुस्सा भी काफ़ी हानिकारक है। अब आइए कुछ आयुर्वेदिक औषधियों को देख लेते हैं जो underweight की समस्या को बहुत जल्दी दूर करता है। तो सबसे पहले है ashwagandha चूर्ण। ये बॉडी वेट को बहुत आसानी से और बहुत जल्दी बढ़ा देता है। अब हमारा जो दूसरा है वो है shatavar चूर्ण। ये मेल और फीमेल दोनों में जनरलाइज्ड वीकनेस के लिए बहुत अच्छा होता है और महिलाओं में तो वीकनेस के अलावा इसमें एक और बेनिफिट है कि ये मेंसेस को रेगुलर करता है और जो उनके जितने भी हार्मोनल प्रॉब्लम्स हैं उनको भी ये क्योर करता है। अब जो थर्ड हमारा है वो है yastimadhu. ये भी बॉडी वेट बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा है। ये खासकर उन लोगों के लिए है जो खाते पीते तो बहुत है लेकिन उनके शरीर में लगता नहीं है, तो yastimadhu उन लोगों के लिए बहुत ही सुटेबल है और उनका बॉडी वेट ये काफ़ी आसानी से बढ़ा देता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर यूज़ करें। आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए लाभदायक होगा। तो आप इन सारे नुस्खों का प्रयोग करें, सारे औषधियों का प्रयोग करें और एक आइडियल बॉडी वेट गेन करें। तो thanks for watching my video. Please like, share and subscribe my channel और प्लीज़ underweight वाले लोगों से ज़रूर शेयर करना। Thank you.